नमस्कार, स्वागत है आपका Start Investment में। दोस्तों, स्टॉक मार्केट में शेयर्स अप या डाउन चलते रहते हैं। अभी पिछले एक महीने से आप लोग देख रहे होंगे, पिछले एक मंथ के दौरान काफ़ी जो है यहाँ पे डाउनफॉल शेयर मार्केट के अंदर देखने के लिए मिला था। लेकिन जो ये हफ्ता गया है, इस हफ्ते में शेयर मार्केट के अंदर जो है अच्छी खासी रिकवरी देखने के लिए मिली है। जो अच्छे शेयर्स थे उनके अंदर जो है अच्छी खासी रिकवरी भी देखने के लिए मिली है और जो क्वालिटी स्टॉक्स हैं वो अपने शेयर होल्डर को अच्छा खासा प्रॉफिट बना के दे रहे हैं। और यही खासियत होती है दोस्तों अच्छे शेयर की कि वो लॉन्ग टर्म में आप लोगों को अच्छे रिटर्न्स बना के देते ही देते हैं। स्मॉल शेयर्स जो होते हैं उनके अंदर एक और पोटेंशियल होता है कि वो बहुत कम समय में आप लोगों को ज़्यादा रिटर्न्स भी दे सकते हैं, लेकिन स्मॉल शेयर के अंदर थोड़ा सा डाउनफॉल का रिस्क भी रहता है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में टोटल तीन स्टॉक्स के बारे में हम लोग यहाँ पे बात करने वाले हैं। टाटा पावर का एक मेगा प्लान है, उसके बारे में भी आप लोगों से बातचीत करेंगे, रिन्यूएबल एनर्जी से ये रिलेटेड है। तो एक एक करके तीनों शेयर की इन्फॉर्मेशन आप लोगों के साथ साझा करने वाले हैं। जो पहली कंपनी है उस कंपनी का नाम है रामा स्टील। जी हाँ दोस्तों, जिस तरह से आप लोगों को इसके प्रोडक्ट यानी कि पी वी सी के पाइप्स हैं, स्टील के पाइप्स हैं, इनकी मैन्युफैक्चरिंग ये कंपनी करती है। इस कंपनी का जो ओरिजिनल पूरा नाम मैं आप लोगों को बताऊं तो रामा स्टील ट्यूब्स लिमिटेड है। नाइनटीन सेवेंटी फोर में जो है इस्टेब्लिश हुई थी ये कंपनी और तब से ये चलती आ रही है, यानी कि इनका जो एक्सपीरियंस है काफ़ी लंबा है। अगर देखा जाए तो टोटल सैंतालीस प्लस ईयर से ये कंपनी काम कर रही है। तीन सौ प्लस एम्प्लॉई हैं इसके और चार सौ से ज़्यादा प्रोजेक्ट्स में अभी तक ये कंपनी जो है काम कर चुकी है। इसके कुछ जाने माने प्रोजेक्ट हम अगर आप लोगों को बताएं तो जैसे B S E S Rajdhani power limited है। देखा जाए तो यहाँ पे गुजरात गैस लिमिटेड के अंदर इन्होंने जो है अपने प्रोडक्ट दिए हैं। उत्तराखंड पावर कॉरपोरेशन लिमिटेड यहाँ पे अपने प्रोडक्ट दिए हैं। पावर प्रोजेक्ट्स में ये अपने जो है प्रोडक्ट देते रहते हैं रामा पाइप्स। साथ में देखा जाए पूर्वांचल विद्युत वितरण निगम लिमिटेड है, वहाँ पे इन्होंने काम किया है। और जो ये कंपनी है इसके प्रोडक्ट मैं आप लोगों को बताऊं तो जैसे Rama scaffold, Rama glaze, Rama light poles, Rama galvanic agro, Rama classic fire fix है, रामा गैल्वेनिक इन्वायरो और रामा केजिंग और रामा स्ट्रक्चरल हॉलो सेक्शंस। यानी कि इस कंपनी के जो प्रोडक्ट हैं वो बिल्डिंग बनाने से रिलेटेड हैं, पी वी सी के पाइप्स हैं या स्टील के पाइप्स हैं। और इस कैटेगरी में इंडिया के अंदर जानी मानी कंपनी है, मैन्युफैक्चर करती है स्टील पाइप्स को, ट्यूब्स को, रिजिड पी वी सी और जी आई पाइप्स को और साथ में स्क्वायर सेक्शन प्रोडक्ट्स को इंडिया के अंदर। तीन सौ पिचासी रुपये के करीब ये शेयर जो है ट्रेड कर रहा है। बात करें इस कंपनी के मार्केट कैपिटलाइजेशन की तो छह सौ छियालीस करोड़ रुपए का इस कंपनी का जो है मार्केट कैपिटलाइजेशन है। आर ओ सी देखेंगे यहाँ पे कंपनी का तो ट्वेंटी परसेंटेज का और रिटर्न ऑन इक्विटी चौबीस परसेंटेज का है। पाँच रुपये की फेस वैल्यू वाला ये शेयर है जिसके की प्रॉफिट आफ्टर टैक्स सत्ताईस करोड़ रुपीस का, अर्निंग पर शेयर सोलह रुपये का है। प्रॉफिट ग्रोथ देखी जाए तो एक सौ इक्कीस प्रतिशत की और प्रमोटर के पास सेवेंटी परसेंटेज की शेयर होल्डिंग है। वहीं बात करते हैं हम इस कंपनी के डेट टू इक्विटी रेशियो की तो ये एक के करीब है और सेल्स ग्रोथ के अंदर तिरसठ परसेंटेज का इजाफा जो है दिखाई दे रहा है। रिजर्व्स कंपनी के अंदर एक सौ अठारह करोड़ रुपए के कंपनी के जो है फंडामेंटल्स और फाइनेंशियल आंकड़े काफ़ी अच्छे यहाँ पे हम लोगों को लग रहे हैं। शेयर होल्डिंग पैटर्न के अंदर एक खास चीज़ आप लोगों को बता दूं कि हाल ही के क्वार्टर में यानी कि मार्च दो हज़ार बाईस के क्वार्टर में प्रमोटर ने अपनी कंपनी के अंदर ज़बरदस्त शेयर बाय किए हैं। और एक और ख़ास चीज़ यहाँ पे हुई है जो कि डी I I के पास कभी शेयर होल्डिंग नहीं थी। डी I I ने भी यहाँ पे नामात्र की शेयर होल्डिंग भले ही बनाई है लेकिन कुछ तो शेयर होल्डिंग बनाई है और पब्लिक से यहाँ पे जो है शेयर होल्डिंग यहाँ पे डिक्रीज़ हुई है। बात करते हैं रामा ट्यूब्स की सेल्स की तो सेल्स इस कंपनी की अच्छी खासी इंक्रीज़ हुई है, सात सौ अड़सठ करोड़ रुपए की रही दो हज़ार बाईस में और ऑपरेटिंग प्रॉफिट जो है बयालीस करोड़ रुपए का रहा है ओवर the long run दो हज़ार बाईस में। तो कंपनी ने काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस दिखाई है। इस कंपनी के अंदर आप लोग रिजर्व्स देखेंगे तो एक सौ अठारह करोड़ के और बोरोविंग्स ज़्यादा नहीं है एक सौ अड़तीस करोड़ रुपए की। तो कंपनी की जो है रिजर्व्स भी अच्छे हैं और बोरोविंग थोड़ी सी इंक्रीज़ हुई है जो कि एक कॉज ऑफ कंसर्न बना हुआ है। रामा स्टील ट्यूब्स लिमिटेड अगर आप फ्लैट रिटर्न देखें पिछले पाँच सालों के तो एक सौ अट्ठासी प्रतिशत के रिटर्न्स जनरेट कर चुकी है। और अगर हम कोरोना काल से अभी तक का देखते हैं तो सोलह सौ अट्ठानवे प्रतिशत के रिटर्न्स यानी कि टोटल सेवनटीन टाइम्स कर चुकी है अपने शेयर होल्डर के पैसों को। अब ये जो सेवनटीन टाइम्स है ये कोई छोटा मोटा जो है रकम नहीं हो जाती है। जब मल्टी फोल्ड करते हैं, अगर एक लाख रुपए कोरोना काल में किसी ने लगाए होते तो सेवनटीन लाख रुपीज़ वो रुपए अभी तक बन गए होते। कंपनी ने दोस्तों घोषणा की है कि इसका जो पाँच रुपये की फेस वैल्यू है उस पाँच रुपये की फेस वैल्यू को एक रुपये की फेस वैल्यू में कन्वर्ट कर दिया जाएगा और रिकॉर्ड डेट आप लोगों को बताई जाएगी अगर यहाँ पे शेयर होल्डर का अप्रूवल आ जाता है तो। अभी तक जो है यहाँ पे कंपनी के शेयर होल्डर का अप्रूवल आया नहीं है, केवल कंपनी के बोर्ड ने घोषणा कर दी है कि वन is to five के रेशियो में हम लोग स्प्लिट दे रहे हैं, यानी कि जिन भी शेयर होल्डर के पास रिकॉर्ड डेट के दिन सौ शेयर होंगे उनके वो सौ शेयर पाँच सौ शेयर में कन्वर्ट हो जाएंगे, जिनके पास हज़ार शेयर होंगे वो हज़ार शेयर पाँच हज़ार शेयर में कन्वर्ट हो जाएंगे। तो शेयर होल्डर की जो है लॉटरी लग चुकी है। अगली बात करने वाले हैं दोस्तों हम लोग टाटा पावर कंपनी लिमिटेड के बारे में। अगर पावर के मामले में देखा जाए तो एक दिग्गज स्टॉक है, दो सौ उन्नीस रुपये के करीब ट्रेड कर रहा है। आज लगभग ढाई प्रतिशत का उछाल भी देखने के लिए मिला। इसका मेगा प्लान जो है दोस्तों पिचहत्तर हज़ार करोड़ रुपए का एक कैपेक्स जो है पुश करने वाले हैं ये रिन्यूएबल एनर्जी में, ऐसा इन्होंने अपनी जनरल मीटिंग में कहा है। अदानी और रिलायंस इंडस्ट्रीज़ को टक्कर देने के लिए ऐसा डिसीजन यहाँ पे हो सकता है कि लिया जा रहा है। जो प्रेजेंट कैपेसिटी है टोटल टाटा पावर की थर्टीन पॉइंट फाइव गीगावाट की, जो कि इसमें से थर्टी फोर परसेंटेज जो है रिन्यूएबल सोर्सेज से आता है। और अब धीरे धीरे जो रिलायंस इंडस्ट्रीज़ है, अदानी ग्रुप है, ये रिन्यूएबल इंडस्ट्री में जो है काफ़ी फोकस कर रहे हैं। इसके चलते यहाँ पे अगेन अब जो है धीरे धीरे टाटा पावर भी अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट यहाँ पे लेके आ रहा है, जो कि अपनी जो है टोटल अगर देखा जाए यहाँ पे ग्रीन एनर्जी को तो इंक्रीज़ करना चाहते हैं, बढ़ाना चाहते हैं आने वाले सालों में। तो दोस्तों टाटा पावर के शेयर होल्डर के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है, उन सारे शेयर होल्डर के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है जो कि टाटा ग्रुप को पसंद करते हैं। साथ में टाटा ग्रुप के साथ ही साथ अगर रिन्यूएबल एनर्जी सेक्टर को पसंद करते हैं तो टाटा पावर जैसे शेयर को मिस किसी को करना नहीं चाहिए। एक छोटी सी कंपनी है दोस्तों जिसका कि मार्केट कैपिटलाइजेशन जो है यहाँ पे सेवेंटी करोड़ रुपीस का है, लेकिन इस कंपनी के जो आंकड़े हैं वो नेगेटिव में है। क्लियरली मेंशन कर रहा हूँ, इस कंपनी के जो आंकड़े हैं वो नेगेटिव में है, रिस्की स्टॉक है। तो यहाँ पे जो है डिफेंसिव इन्वेस्टर बिल्कुल भी इस वीडियो को ना देखें, स्किप कर दें। आज की डेट में शेयर के अंदर पाँच प्रतिशत का Upper Circuit लगा। पंथ इन्फिनिटी लिमिटेड है, ये जो कंपनी है ट्रेडिंग करती है प्रीसियस मेटल्स की, स्टोन्स की और ज्वेलरी की। इस कंपनी ने जो है वन is to to के रेशियो में घोषणा की थी बोनस की, जिसके लिए एक्स डेट रखी गई है उन्नीस जुलाई को। तो आप लोगों को अट्ठारह जुलाई या उससे पहले इस शेयर को बाय कर लेना है, तभी जाके जो है आप लोगों को यहाँ पे बेनिफिट मिलेगा इस शेयर के बोनस का। वन is to to का बोनस यानी कि दोस्तों जिनके पास दो शेयर होंगे उनको एक शेयर जो है यहाँ पे फ्री मिल जाएगा कंपनी की तरफ से। पंत इन्फिनिटी लिमिटेड पिछले पास्ट ईयर का अगर इसकी परफॉर्मेंस देखें पिछले एक से डेढ़ साल के दौरान तो चार सौ सत्तर प्रतिशत के रिटर्न्स कंपनी जनरेट कर चुकी है। प्राइस टू अर्निंग रेशियो देख लीजिए, ये एक यहाँ पे ध्यान देने वाली बात है। साथ में बात करें पंत इन्फिनिटी लिमिटेड के मैक्सिमम रिटर्न की तो नेगेटिव में रहा और बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल रहा है। मैं तो कहूँगा यहाँ पे बने हो बने रहना बहुत ज़्यादा रिस्की है। लेकिन वहीं एक चीज़ आप लोगों को ज़रूर बताऊँगा कि अगर आप लोग शेयर मार्केट में नए हैं, अगर आप लोग अपने ब्रोकर से परेशान हैं, ब्रोकर को चेंज करना चाहते हैं, तो डिस्क्रिप्शन में UPSTOX, Zerodha, Angel One इन तीनों के लिंक दिए गए हैं। इन तीनों के लिंक पे जाके अकाउंट ओपन कीजिए, इन तीनों के लिंक पे क्लिक कीजिए, अकाउंट ओपन कीजिए और इन्जॉय कीजिए अपस्टॉक, Zerodha और Angel One की सर्विसेज। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।